Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. हम लोग कर रहे हैं Commercial Law. ये Commercial Law का syllabus B.Com, BBA और C.A Foundation के syllabus को कवर करता है। इसमें हम लोग चैप्टर कर रहे हैं Bailment And Pledge. Bailment And Pledge की दो वीडियोस हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, ये थर्ड video है। इसमें हम लोग करेंगे प्लेज। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्लेज होती क्या है? Pledge it is also a kind of bailment. ये bailment का ही एक पार्ट है, पर इसमें जब हम गुड्स डिलीवर करते हैं किसी एक पर्सन से दूसरे पर्सन को, वो as a security for payment of debt है, ठीक है ना। वहां पे क्या था bailment में, अगर एक पर्सन दूसरे पर्सन को गुड्स डिलीवर कर रहा है just for a particular purpose, जब वो पर्पस पूरा होता है वो गुड्स वापस करता है। जैसे था कि जो एक टीचर है, टीचर ने अपने स्टूडेंट को क्या दिया, बुक्स डिलीवर की हैं जस्ट फॉर एग्जाम्स। जब एग्जाम्स ओवर हो गए तो जो स्टूडेंट है वो क्या करेगा, बुक्स वापस कर देगा। That is called bailment. Pledge is also a kind of bailment, पर इसमें भी गुड्स एक पर्सन से दूसरे पर्सन को ट्रांसफर होती हैं, but not for a particular purpose, just security for payment of debt. जैसे कोई डेट अराइज हुआ है उसके अगेंस्ट सिक्योरिटी है। एक्स ने वाई से थर्टी थाउजेंड रुपीज का लोन लिया, उसके बदले उसने thirty five thousand rupees thirty thousand rupees का लोन लिया, उसके बदले थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज की ज्वेलरी उसने क्या की डिलीवर की है, गिरवी रखी है। तो वो जो थर्टी फाइव थाउजेंड की ज्वेलरी उसने अगेंस्ट डेट रखी है, that is known as pledge. Pledge मतलब जिसमें जो है एक पर्सन दूसरे पर्सन को गुड्स डिलीवर कर रहा है just as a security for payment of debt. इसमें दो पार्टीज हैं, एक होता है प्लेजर, दूसरा होता है प्लेजी। प्लेजर वो जो गुड्स डिलीवर कर रहा है, प्लेजी वो जिसको गुड्स डिलीवर की जाती हैं, to whom goods are delivered, ठीक है, जिसको गुड्स दी जाती हैं या जो है पॉइंट क्लियर हो गया। तो यहाँ पे ये पर्सन क्या कर रहा है, लोन ले रहा है और ये पर्सन लोन दे रहा है। उस लोन के बदले प्लेजर ने क्या किया, गुड्स डिलीवर किए हैं, किसको, प्लेजी को। पॉइंट क्लियर है जी। अब इसेंशियल प्लेज, प्लेज तो पता चल गई। अब प्लेज के लिए वैलिड प्लेज होने के लिए क्या क्या इसेंशियल्स हैं। तो सबसे पहले इसेंशियल है कि delivery of goods, delivery of goods होनी ज़रूरी है। जो डिलीवरी ऑफ गुड्स है वो एक्चुअल भी हो सकती है और कंस्ट्रक्टिव भी हो सकती है। एक्चुअल हमने लास्ट video में भी किया है। एक्चुअल का मतलब है कि गुड्स एक्चुअली उनको पोजेशन देना। जैसे एक्स ने वाई को क्या दिया, गुड्स का पोजेशन दे दिया, that is known as actual delivery. अब सेकंड केस है, एक्स ने एक्स की गुड्स जो है वेयर हाउस में पड़ी है, ठीक है, वेयर हाउस की रसीद जो है उसने किसको दे दी, वाई को दे दी, तो इसे बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी वो डिलीवरी है जिसमें गुड्स को उठा के नहीं दिया जाता, रैदर उसका मतलब कि इस तरह से कोई अदर देन गुड्स कोई चीज़ दी जाती है जिससे कि पोजेशन दूसरी पार्टी के पास चला जाता है, उसे कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी कहते हैं। इसके अलावा एक्स ने वाई को कार देनी है, कार देने की बजाय वो उसको कीज दे रहा है, तो कीज क्या होगी, कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। पॉइंट क्लियर है, इसको क्या बोलते हैं, कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। तो गुड्स की डिलीवरी होनी बहुत ही ज़रूरी है। अगर गुड्स की डिलीवरी नहीं होती है तो वो वैलिड प्लेज नहीं मानी जाएगी। एक्स एक फिल्म का प्रोड्यूसर है, उसने मनी बोरो की है, मनी बोरो करके वो वाई को क्या कह रहा है, किससे की है, वाई से की है। वो कहता है जो फाइनल प्रिंट होगा ना, फाइनल जो भी प्रिंट्स होंगे फिल्म के वो मैं आपको दूंगा, ठीक है। फिल्म सारी बन गई, जो फाइनल प्रिंट्स है वो वाई को डिलीवर नहीं किए गए, तो यहाँ पे वो वैलिड प्लेज नहीं है। वैलिड प्लेज क्यों नहीं है, क्योंकि उन्होंने डिलीवरी ऑफ फाइनल प्रिंट्स नहीं की है। तो फाइनल प्रिंट्स की डिलीवरी होना, यानी कि गुड्स की डिलीवरी होना, it is the most important part of the valid pledge, ठीक है। Then आ गया the delivery of the goods should be by the way of security. जो गुड्स दे रहे हैं वो बाय वे ऑफ सिक्योरिटी होनी चाहिए, किसी लोन के अगेंस्ट होनी चाहिए। अगर वो लोन के अगेंस्ट नहीं है तो उसे प्लेज नहीं कहा जाएगा, वो एक तरह से Bailment हो सकती है या कुछ और हो सकता है, बट वो प्लेज नहीं होगी। प्लेज के लिए ज़रूरी है कि वो लोन के अगेंस्ट सिक्योरिटी होनी चाहिए। थर्ड पॉइंट है द सिक्योरिटी बीइंग, जो सिक्योरिटी है for the payment of debt और परफॉर्मेंस ऑफ प्रॉमिस, कि वो पेमेंट ऑफ डेट के लिए होनी चाहिए या प्रॉमिस की परफॉर्मेंस के लिए होनी चाहिए। अगर सिक्योरिटी पेमेंट ऑफ डेट के लिए नहीं है तो वो वैलिड सिक्योरिटी नहीं है, हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। तो वो जो डेट है, अब पॉइंट ये अराइज होता है कि डेट कैसा होना चाहिए। डेट जो है पास्ट भी हो सकता है, प्रेजेंट भी हो सकता है और फ्यूचर भी हो सकता है, ठीक है। अब डेट के बदले अगर सिक्योरिटी दी गई है तो जस्ट उसको मियर डिलीवरी दी गई है, इसमें ऑनरशिप ट्रांसफ़र नहीं होती, इसमें ऑनरशिप ट्रांसफ़र नहीं होती है। Point clear. सिर्फ ये हो सकता है कि अगर प्लेजर पेमेंट नहीं करता तो पानी उस पर लियन कर सकता है। लियन करना मतलब उस चीज़ का पोजेशन अपने पास तब तक रखना जब तक कि वो डेट पे नहीं हो जाता। क्लियर है जी। तो ये थे essentials of a valid pledge. Rights and duties of the pawnee. Pawnee कौन है? जिसको गुड्स डिलीवर की गई हैं, ठीक है ना। क्यों दी गई हैं? एज अ सिक्योरिटी दी गई हैं। तो पहला राइट उसके पास क्या है? राइट ऑफ रिटेन, कि वो गुड्स को रिटेन कर सकता है। जैसे अभी हमने लियन वर्ड यूज किया ना, रिटेन द पोजेशन, वो गुड्स का पोजेशन अपने पास तब तक रखेगा जब तक कि उसके डेट की पेमेंट नहीं होती है। ठीक है, डेट की पेमेंट के लिए तो वो रखेगा ही रखेगा, प्लस डेट पे जो इंटरेस्ट बनता है उसके लिए भी वो उसको रिटेन कर सकता है। इसके अलावा उस गुड्स को रखने के लिए अगर उसको किसी तरह का एक्सपेंस इनकर करना पड़ा तो वो एक्सपेंसेस के लिए भी रिटेन कर सकता है। ठीक है, सिक्योरिटी मतलब उसको सिर्फ रिटेन करने का राइट है, गुड्स को सेल नहीं कर सकता। पॉइंट क्लियर है, वो सिर्फ गुड्स को रिटेन कर सकता है, सेल नहीं कर सकता। Clear. Right of particular lien, वो जनरल लियन यूज नहीं कर सकता। जनरल लियन क्या है? जनरल लियन का मतलब है कि जैसे मैं वो टेलर का एग्जांपल ले रही हूँ, ठीक है, आप टेलर के पास जाते हो, ठीक है, उसके पास आप फर्स्ट और सेकंड टू सूट्स की स्टिच करवाते हो, स्टिचिंग करवाते हो, ठीक है। अब आपने मान लो सेकंड सूट की स्टिचिंग नहीं, आपने फर्स्ट सूट घर पे ले आए, उसकी आपने स्टिचिंग पे नहीं की, बट आपने सेकंड सूट की स्टिचिंग पे कर दी है। तो अगर टेलर फर्स्ट सूट की स्टिचिंग के लिए सेकंड सूट को रिटेन कर रहा है तो वो हो गया जनरल लियन। जनरल लियन समझ आ गया। डेट जो है वो कोई और है, डेट कोई और है और रिटेन किसी और चीज़ को किया जा रहा है, तो वो जनरल लियन है। पर्टिकुलर लियन आ गया कि वो सेकंड सूट की स्टिचिंग के लिए सेकंड सूट को ही रिटेन कर रहा है, तो it means that is particular lien. ठीक है, अब पॉइंट यहाँ पे आ रहा है कि इन केस ऑफ प्लेज, जो प्लेजी है वो क्या कर सकता है, सिर्फ पर्टिकुलर उसी चीज़ को वो रिटेन करेगा जिसके अगेंस्ट उसने डेट दिया है। अगर डेट उसने फर्स्ट के अगेंस्ट दिया है तो वो सेकंड को रिटेन नहीं कर सकता, वो किसको रिटेन करेगा, फर्स्ट को ही रिटेन करेगा। इसे कहते हैं पर्टिकुलर लियन।
ठीक है, right to extraordinary expenses. अगर पानी को उस लियन के लिए, उस चीज़ के लियन के लिए, उस चीज़ के पोजेशन के लिए कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपेंसेस करने पड़ रहे हैं तो वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपेंसेस को क्या कर सकता है, क्लेम कर सकता है। किससे? पानर से क्लेम करता है। ठीक है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपेंसेस का मतलब क्या है कि जैसे पानी के पास एक काउ जो है प्लेज की हुई है, अब उसमें कोई डिसीज़ डेवलप होगी, उस डिसीज़ को क्योर करने के लिए जो एक्सपेंसेस किए जाते हैं उसे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपेंस कहते हैं। तो जो प्लेजी है वो क्या कर सकता है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपेंसेस क्लेम कर सकता है। He can claim the extraordinary expenses. यहाँ तक तो हमने सिंपल पॉइंट किए, क्या राइट ऑफ द पानी to retain the goods, to have a particular lien, for to bear the extraordinary expenses. ठीक है, अब आ गया कि अगर पानर डिफॉल्ट करता है, मींस वो डेट पे नहीं करता, तो फिर क्या होगा। तो सेक्शन 176 यहाँ पे ये कहता है कि पहली बात वो स्यू कर सकता है, किसको, पानर को। कौन कर सकता है, पानी या प्लेजी जो है प्लेजर को स्यू कर सकता है। ठीक है, ठीक है जी। देन सेकंड पॉइंट आ गया कि वो प्लेजर, अ, जो है पानर है, पानर को नोटिस दे के उसके गुड्स को क्या कर सकता है, सेल कर सकता है। ठीक है, पहला पॉइंट है कि स्यू कर सकता है, दूसरा कि वो गुड्स की सेल भी कर सकता है। जब उसने गुड्स को सेल किया, अगर जो सेल प्रोसीड्स हैं, ठीक है, लेस देन अमाउंट ड्यू है, जितनी उनकी अमाउंट ड्यू है उससे कम है, मतलब जैसे उसने देने टेन थाउजेंड रुपीज़ है और जो गुड्स है वो नाइन थाउजेंड की सेल हुई है, even then pawnor is liable, still liable to pay rupees one thousand. Point clear है। अगर सेल प्रोसीड्स ज़्यादा है किससे, डेट से, ठीक है ना, डेट अमाउंट से, देन वो सरप्लस क्या करेगा, उसको वन थाउजेंड क्या करेगा, रिफंड करेगा। ये पॉइंट क्लियर हो गया। अगला पॉइंट है कि अगर हम कहें कि पार्टनर को स्यू कर दिया, स्यू कर दिया तो वो गुड्स को सेल नहीं कर सकता, ये गलत है। स्यू करने के बाद भी उसको पैसे नहीं मिलते तो वो क्या कर सकता है, गुड्स को सेल कर सकता है, यानी कि वो दोनों जो राइट्स हैं दोनों को यूज कर सकता है।
अल्टरनेट नहीं है, ये कंकरेंट है। कंकरेंट का मतलब जैसे पहले उसने स्यू किया, स्यू करके उसको लगा कि पैसे मिल जाएंगे, नहीं मिले, then वो क्या करेगा, गुड्स की सेल कर देगा, ठीक है, वो गुड्स को रिटेन कर सकता है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि वो उसके पास राइट है गुड्स को सेल करने का, बट उससे पहले वो क्या करेगा, स्यू करेगा, ठीक है। जब तक उसको पैसे नहीं मिलते तब तक जो पानी है, ठीक है ना, प्लेजी है या पानी है, दोनों सेम है, तो तब तक वो गुड्स को रिटेन करेगा और उन गुड्स की केयर भी करेगा। अगर किसी तरह की गुड्स को डैमेज होती है तो उस केस में प्लेजी जो है वो लाइबल होगा, ठीक है जी। Then आ गया हमारा rights and duties of pawnor. हाँ जी, पहला राइट जो पानर के पास ये है कि मान लो उसने डेट पे नहीं किया, उसने डेट पे नहीं किया, ठीक है। अब जो पानी है, प्लेजी है, वो उसकी गुड्स को सेल करने लगा है। उसकी गुड्स सेल करने से पहले पहले वो अपना डेट क्लियर कर सकता है, मतलब उसके पास लास्ट you can say कि मौका होगा, उस टाइम पे वो अपने डेट की पेमेंट कर सकता है, ठीक है। और पर वो तभी कर सकता है जब सेल नहीं हुई है। एक बार सेल होगी फिर वो उसको मतलब डेट क्लियर नहीं कर सकता, ठीक है। आ, इसके अलावा सेकंड उसको है राइट एक्रीशन, जो हमने पिछली उसमें भी Bailment में किया था कि अगर उसने गुड्स की डिलीवरी दी है, उस दौरान इसमें कुछ इंक्रीज हुआ है, तो वो उसे आ, क्या है, पानी से रिसीव करेगा। कौन? पानर या प्लेजर, ठीक है। जैसे हमने किया था कि वहाँ उसने काओ जो है एज अ सिक्योरिटी रखी है, काओ के साथ काफ है, तो वो काफ जो है पार्टनर को वापस मिलेगा, ठीक है। गुड्स अगर मतलब कि पॉइंट क्लियर हो गया, किसी भी तरह की एक्रीशन है, इंक्रीज है, तो उसके पास राइट है कि वो अपना एक्रीशन वापस लेगा। हाँ जी, हमारा नेक्स्ट टॉपिक है प्लेज बाय नॉन ओनर्स। तो इसमें है कि जो गुड्स की प्लेज करनी है वो सिर्फ ऑनर ही कर सकता है, ठीक है। नॉन ओनर जो है गुड्स को प्लेज नहीं कर सकता, ठीक है जी। जिसके पास मतलब गुड्स का टाइटल ही नहीं है वो कैसे किसी दूसरे को बेटर टाइटल पास कर सकता है। तो सेल में भी यही रूल अप्लाई होता है और प्लेज में भी यही रूल अप्लाई होता है कि सिर्फ ऑनर जो है वही गुड्स की वैलिड प्लेज कर सकता है। ऑनर जो है वो शॉप पे नहीं है, एबसेंट है। अब वहाँ पे जो सर्वेंट रखा हुआ है, सर्वेंट ने क्या किया, किसी से लोन लेके पैसे लेके वहाँ की गुड्स को प्लेज कर दिया। तो ये जो गुड्स को उसने प्लेज किया, it is not a valid pledge, it is not a valid pledge, इसे वैलिड प्लेज नहीं कहा जाएगा। अब जो पर्सन जिसको उसने गुड्स प्लेज किए हैं, ठीक है ना, पानी हो गया या प्लेजी हो गया, अब उसको तो पता नहीं है कि ये सर्वेंट है, ऑनर नहीं है उन गुड्स का, इवन देन इनोसेंट है वो, even then he acquire no title, he acquire no lien, वो उन गुड्स पे लियन भी नहीं कर सकता। कहने का मतलब है कि सिर्फ ऑनर ही गुड्स को प्लेज कर सकता है, नन अदर देन ऑनर, ठीक है। बट यहाँ पे क्या है, एक्सेप्शंस आ गई, तो इन केसेस में जो अदर देन ऑनर भी गुड्स को प्लेज कर सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्लेज बाय मर्केंटाइल एजेंट की। Under section 178 a pledge by mercantile agent, mercantile agent which is not authorized by the owner will be valid if the following conditions are fulfilled। ठीक है जी, तो पहली कंडीशन है कि मर्केंटाइल एजेंट के पास, मर्केंटाइल एजेंट वो होते हैं जो किसी के बिहाफ पे गुड्स को सेल करते हैं, ठीक है। अब अगर मर्केंटाइल एजेंट ने गुड्स को प्लेज किया है तो वो वैलिड प्लेज होगी, पर उसके लिए कंडीशन क्या है कि उसके पास गुड्स का पोजेशन होना ज़रूरी है। पहला पॉइंट आ गया कि उसके पास पोजेशन ऑफ गुड्स होना ज़रूरी है, ठीक है। दूसरा, जो उसके पास पोजेशन है विद कंसेंट ऑफ ऑनर है, विद कंसेंट ऑफ ऑनर है जो उसके पास पोजेशन है, ठीक है। तीसरा पॉइंट आ गया कि वो जो काम कर रहा है ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में कर रहा है, मींस रूटीन का काम कर रहा है, ठीक है जी। वे जो उसने प्लेज वगैरह की है वो उसकी रूटीन का काम है और वो गुड फेथ में काम कर रहा है, उसका जो काम है वो गुड फेथ में है, ठीक है। अब जो पानी है जिसको वो गुड्स दे रहा है उसको इस डिफेक्टिव टाइटल के बारे में कोई नोटिस नहीं है, तो उसके द्वारा की गई प्लेज वैलिड प्लेज मानी जाएगी। वैलिड क्यों है? क्योंकि वो उसका ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस है और वो विद कंसेंट ऑफ ऑनर कर रहा है और उसके पास चीज़ों का पोजेशन भी है, ठीक है। तो एक ज्वेलरी ब्रोकर है, एग्जाम्पल है ये, एक ज्वेलरी ब्रोकर है, उसको किसी ने डायमंड दिया सेल करने के लिए। अब हुआ क्या कि उसने वो डायमंड जो है आगे प्लेज कर दिया, गिरवी रख दिया, ठीक है। प्लेजी को इस चीज़ की नॉलेज नहीं है, बट क्योंकि वो मर्केंटाइल एजेंट है और with the consent of owner है और उसके पास उस चीज़ का पोजेशन भी है, तो इसे वैलिड प्लेज माना जाएगा।
ठीक है जी। नेक्स्ट आ गया pledge by person in possession under voidable contract. Under voidable contract अगर किसी के पास पोजेशन है इस चीज़ का, देन ही वो जो वैलिड, वो जो पोजेशन प्लेज होगी वैलिड प्लेज मानी जाएगी। हाँ जी, वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट हो गया जैसे हमने किया था जिसमें किसी एक पार्टी की कंसेंट फ्री नहीं है। कंसेंट फ्री कब नहीं होती? When consent is caused by fraud, misrepresentation and all that. ठीक है जी, मिस रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, तो उस केस में कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल होता है। अब इस केस में क्या है कि एक पार्टी के पास क्या है, गुड्स का पोजेशन है, अब वो उस गुड्स को क्या कर रहे हैं, प्लेज कर रहे हैं, तो प्लेज तभी वैलिड होगी अगर ये कंडीशंस पूरी होती हैं। तो पहली कंडीशन है कि क्योंकि वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट है, it can be rescinded at any time, इसको कभी भी रिसाइंड किया जा सकता है। तो उस केस में जो आपने प्लेज की है बिफोर रिसाइंड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट रिसाइंड होने से पहले की गई है। दूसरा पॉइंट है कि जो पानी है जिसको गुड्स प्लेज की गई हैं वो गुड फेथ में काम कर रहा है। तीसरा, उसको कोई नोटिस नहीं है, नो नोटिस ऑफ डिफेक्ट और डिफेक्टिव टाइटल, उसे नहीं पता कि जो प्लेजर है उसका टाइटल जो है वो डिफेक्टिव है। पॉइंट क्लियर? हाँ जी, इसमें केस है फिलिप्स वर्सेस ब्रुक लिमिटेड का। एक पर्सन ज्वेलर के पास गया, ठीक है, अपने आप को कहता कि मैं मिस्टर जीबी हूँ, ये कह के उसने क्या किया, एक रिंग बाय की। रिंग बाय करके उसने चेक साइन किया as a name mister GB. Actual में वो जीबी नहीं है, ठीक है। अब उसने जो रिंग बाय की है उसने उस रिंग को प्लेज कर दिया, ठीक है। अब जो प्लेज है उसे पता नहीं है कि ये जो, अ, रिंग ली गई है अंडर वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट या फ्रॉड से ली गई है, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्लेज है उसे वैलिड कहा जाएगा। क्यों कहा जाएगा? क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट रिसाइंड होने से पहले की गई है और यहाँ पे प्लेज गुड फेथ में है और उसे डिफेक्टिव टाइटल की नॉलेज नहीं है। पॉइंट क्लियर है? तो ये जहाँ पे जो हम मिस्टर जीबी जो अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहा है वो एक्चुअल में मिस्टर जीबी नहीं है, तो कहने का मतलब वो ओनर भी नहीं है। तो यहाँ पे pledge by non owner valid मानी जाएगी। हाँ जी, नेक्स्ट है pledge where pawnor has only a limited interest. तो सेक्शन 179 ही कहता है कि अगर पानर का किसी भी चीज़ में लिमिटेड इंटरेस्ट है तो वो लिमिटेड इंटरेस्ट तक ही उस चीज़ की प्लेज कर सकता है, ठीक है, या उसकी जो प्लेज होगी उतनी अमाउंट तक ही वैलिड मानी जाएगी, ठीक है। क्या पॉइंट क्या है कि एक पर्सन है, ठीक है, उसको रोड पे वॉच मिली है, ठीक है, अब उसने वॉच को रिपेयर करवाया, रिपेयर करवाने पे उसके ट्वेंटी रुपीज़ का एक्सपेंस हो गया, उसने फोर्टी रुपीज़ का लोन लेके उस वॉच को क्या किया, प्लेज कर दिया। अब उस प्लेज में उसका सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ का ही इंटरेस्ट है। कहने का मतलब ये है कि true owner recover the watch on paying rupees twenty only. ठीक है जी। देन आगे प्लेज बाय को ओनर। अगर को ओनर्स है, ए और बी एक चीज़ के ओनर्स हैं, तो अगर वो उनमें से कोई एक जना गुड्स को प्लेज करता है तो वो वैलिड, वो वैलिड मानी जाएगी। ठीक है जी। नेक्स्ट है प्लेज बाय सेलर और buyer in possession after sale. अब गुड्स सेल हो चुकी हैं, जब गुड्स सेल ही हो चुकी हैं तो उसके बाद, उसके बाद सेलर का उसमें कोई राइट नहीं है। ठीक है, इवन देन वो जो सेलर है गुड्स को प्लेज करता है तो वो वैलिड प्लेज मानी जाएगी। इसके लिए कंडीशन क्या है कि जो पानी है वो गुड फेथ में काम कर रहा है, वो क्या कर रहा है, गुड फेथ में, उसको इस चीज़ की नॉलेज नहीं है कि गुड्स ऑलरेडी सेल हो चुकी हैं। तो ये थी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है प्लेज बाय नॉन ओनर्स। हाँ जी, नेक्स्ट टॉपिक है difference between pledge and bailment. अब दोनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है, हमने प्लेज भी कर ली और Bailment भी कर चुके हैं। तो प्लेज में क्या होता है कि गुड्स तो बेल ही की जाती हैं, Bailment ऑफ गुड्स है, यहाँ पे एज अ सिक्योरिटी की जाती हैं। ठीक है जी। और जो Bailment में डिलीवरी ऑफ गुड्स है किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए, यहाँ पे हम लोग लेते हैं कोई पर्टिकुलर पर्पस है, पॉइंट क्लियर। तो यहाँ किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए गुड्स डिलीवर की जाती हैं, यहाँ पे as a security goods deliver की जाती हैं। Bailment में अगर हम बात करें ग्रेटिट्यूड्स Bailment की, तो उस केस में क्या होता है कि जब बेलर चाहे वो अपनी गुड्स को वापस मंगवा सकता है। ठीक है, पर प्लेज के केस में जब तक डेट पे नहीं होगा तब तक गुड्स की जो है डिलीवरी नहीं होगी। ठीक है, नॉन डिलीवरी ऑफ गुड्स, समझ के। तो वहां पे किस केस में, ग्रेटिट्यूड्स के केस में। ठीक है, तो इसमें क्या है, Bailment में जस्ट गुड्स का पोजेशन जो है बेलर से बेली को जा रहा है, ओनली पोजेशन। बट प्लेज में क्या होता है कि उन गुड्स का कोई स्पेशल राइट है जो क्या है, प्लेजर से प्लेजी को जा रहा है, या ठीक है जी, प्लेजर जो है उससे किसको जा रहा है, प्लेजी को जा रहा है।
क्लियर है? तो यहाँ पे एक पर्टिकुलर राइट है, ठीक है जी। तो देन आ गया कि जो बेली है वो सिर्फ गुड्स पे लियन कर सकता है, only lien, not sale, sale नहीं कर सकता, ठीक है। पर प्लेजी जो है कुछ केसेस में प्लेजी गुड्स का, अ, सेल भी कर सकता है। पॉइंट क्लियर? प्लेजी कुछ सर्कमस्टांसेस में, ठीक है। तो यहाँ पे है कि Bailment में जो बेली है वो गुड्स को यूज कर सकता है as per the terms of contract, पर प्लेजी में यहाँ पे जो प्लेजी है he has no right, no right to use the goods, वो गुड्स को यूज नहीं करेगा, ठीक है जी। तो ये आ गया difference between pledge and bailment. हाँ जी, इस चैप्टर में हमने पहले Bailment किया, फिर प्लेज किया। तो अगर आपने ये video फर्स्ट टाइम देखी है तो इससे पहले जो वीडियोस है उसमें हमने Bailment को अच्छे से एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो वीडियोस को आपने साथ-साथ देखना है, ठीक है, लर्न करना है। तो video अच्छी लगी है video को लाइक करना है, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करना है और ज़्यादा से ज़्यादा share करना है। Thank you.